सो गाइस, यहाँ पर fast switching के बारे में हम लोग बात करेंगे। ccna ccnp के अकॉर्डिंग ये जो टॉपिक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे पहले की जो वीडियो है उसमें आपने देखा होगा मैंने यहाँ पे प्रॉपर बता रखा है कि कैसे Process Switching काम करता है। अब कहेंगे Process Switching को मैं क्यों रिलेट कर रहा हूँ यहाँ पे, तो जो मैं यहाँ पे फॉरवर्डिंग प्रोसेस बता रहा हूँ, राउटिंग प्रोसेस बता रहा हूँ, ये मैंने तीन तरीके का बताया था और मैंने बोला था तीनों के बारे में प्रॉपर आप लोगों को बताऊँगा। तो पहला हम लोगों का जो प्रोसेस था वो Process Switching था, एंड सेकेंड आप लोगों का था fast forwarding या fast switching, एंड थर्ड यहाँ पे ऑप्शन आपको मिल जाता है CEF, Cisco express switching या फॉरवर्डिंग। तो ये जो पैकेट फॉरवर्डिंग है तीन टाइप से Process Switching आपने देखा, एंड then fast forwarding जो आप देख रहे हो इसमें भी हमारा सेम प्रोसेस होगा। जैसे कि अगर कोई डेटा या कोई पीसी कहीं से सेंड कर रहा है कोई इन्फॉर्मेशन और किसी पर्टिकुलर राउटर के लिए सेंड कर रहा है, मान लिया ये स्विच है और इससे कनेक्टेड एक यहाँ पे राउटर है, राउटर वन, और इससे एक और मैं यहाँ पे राउटर कनेक्ट कर देता हूँ राउटर टू, और यहाँ पर एक और स्विच मान लिया एस डब्ल्यू टू है और ये किसी एक पीसी से कनेक्टेड है और मान लिया कि ये हमारा डेस्टिनेशन है। फॉर एग्जांपल ये पूरा प्रोसेस समझिएगा, डेस्टिनेशन है। एंड अगर आपने, सॉरी मैं एक बात और बता दूं, Process Switching आपने नहीं समझा है तो एक बार देख लो, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, या तो अभी ccnp की सीरीज अगर आप देख रहे हैं तो कंटिन्यू आप देख ही रहे होगे। उसके बाद यहाँ पे जो डेस्टिनेशन हमारा है इसका एक पर्टिकुलर आईपी एड्रेस हम ले लेते हैं टेन जीरो जीरो टू, और यहाँ पे एक फास्ट इथरनेट एफ जीरो स्लैश जीरो की आईपी हम ले लेते हैं जो कि इनकमिंग के लिए है हमारे होस्ट के लिए या डेस्टिनेशन के लिए टेन जीरो जीरो वन, राइट। और यहाँ पे हमारा मान लिया कि एक सीरियल पोर्ट है जो आईपी टेन जीरो जीरो टू पर काम कर रहा है, सॉरी यहाँ पे इलेवन जीरो जीरो टू रख देते हैं, और यहाँ पर भी सीरियल जीरो स्लैश जीरो कोई भी एक पोर्ट हो सकता है जो कि eleven dot zero dot zero dot one पर काम कर रहा है। ओके, इलेवन की रेंज में आईपी यहाँ पे काम कर रही है। और इधर हम ले लेते हैं फॉर एग्जांपल कि यहाँ पे हमारा nine dot zero dot zero dot one है और यहाँ पे जो हमारा सेंडर आईपी है यानी कि जो सोर्स है ये आईपी इस्तेमाल कर रहा है nine dot zero dot zero dot two, right. अब ये पूरा का पूरा जो यहाँ पे प्रोसेस डिटेल्स दिख रही है और जो भी यहाँ पे आप लोगों को प्रोसेस दिख रहा है कि कैसे इतनी सारी आईपी के साथ ये हम लोग fast forwarding का कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, तो यहाँ पर आपको समझना होगा कि अगर Process Switching, तो Process Switching में यहाँ पर आपने देखा था कि जो भी यहाँ से पैकेट जा रहा है एक पूरा का पूरा लेयर टू हेडर हमारे स्विच को रिसीव होता है और वहाँ पे एक नया मॉडिफिकेशन होता है लेयर टू हेडर का, एंड उसके बाद यहाँ पे आईपी का चेकसम बनता है यहाँ पे नए लेयर टू हेडर के साथ, और फिर उसके बाद प्रोसेस आगे फॉरवर्ड होता है, डेटा आगे जाता है, आईपी लुकअप होता है, पूरा पूरा एक प्रोसेस सीक्वेंस में चलता है और टाइम टेकन प्रोसेस होता है। बट fast switching में जो आपका ये प्रोसेस यहाँ पे आईपी लुकअप का और ये सब टेबल लुकअप का ये सारी चीज़ें होती थी, तो थोड़ा सा यहाँ पे क्या होता है कि फास्ट कन्वर्जेंस हमें मिल जाता है देखने और समझने को। जैसे मैं स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे बता रहा हूँ कि राउटर क्या करता है, एक कैश इंफॉर्मेशन सेव कर लेता है। ठीक है, फर्स्ट टाइम जो भी इंफॉर्मेशन आया, सेम प्रीवियस इंफॉर्मेशन जो भी मैंने आपको दिया प्रोसेस के अकॉर्डिंग, ये सारी इंफॉर्मेशन अपने डेस्टिनेशन तक ले जाने के लिए इसने क्या किया, प्रोसेस किया। उसके बाद इसने क्या किया, एक कैश डेटाबेस बनाया राउटर, और इस कैश डेटाबेस के अंदर क्या किया, इसने पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन सेव कर लिया। जो भी आपका प्रोसेस हुआ उसको सेव कर लिया, स्टोर कर लिया। स्टोर ये क्या-क्या चीज़ें करता है, अगर इसको ध्यान से आप देखो तो सबसे पहले ये यहाँ पे आपके इंटरफेसेस की डिटेल्स की कौन-कौन से इंटरफेसेस है कनेक्टेड हैं, ये सारी डिटेल्स। सेकंड, आपका जितने भी हॉप्स कनेक्टेड हैं उन सभी हॉप्स की डिटेल्स, जो भी नेबर हॉप्स होते हैं। एंड यहाँ पे जो भी हेडर्स वगैरह है, इन हेडर्स वगैरह में ये पूरा प्रॉपर तरीके से ऑलरेडी बिल्ड करके रखेगा कि यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए क्या इसको डिटेल्स चाहिए थी। एंड आईपी टेबल्स भी यहाँ पे ये स्टोर करके रख लेगा कि ठीक है, जो भी डेटा सेंड किया गया अभी Process switching फर्स्ट टाइम करते समय यहाँ तक आने के लिए, तो वो सारी टेबल्स यहाँ पे स्टोर करके रख लेगा। तो ये सारी डिटेल्स जब भी ये अपने पास स्टोर कर लेगा, तो जैसे ही सेकेंड टाइम इसके पास इंफॉर्मेशन आएगी तो ये ये सब प्रोसेस इतना लंबा नहीं करेगा और डायरेक्टली ये क्या कर लेगा, अपनी इस कैश फाइल से, मतलब कैश मेमोरी से, एक समझ लो कि एक तरीके का एक स्मॉल मेमोरी है जिसके अंदर इसको ऑलरेडी पता है कि इसको कैसे यहाँ तक डेटा सेंड करना था। और FAST switching इसी वजह से थोड़ी सी मतलब अच्छी हो जाती है इन कंपेयर ऑफ Process switching, और बार बार यहाँ पे Process switching का काम नहीं होता। बट एक इसका ड्रॉबैक भी है और कुछ जगह पे इसके मतलब कि नेगेटिव पॉइंट्स भी क्रिएट हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल, इसको पता है कि इसका नेक्स्ट हॉप कौन है, जैसे मान लिया कि इस राउटर को पता है कि इससे कनेक्टेड ये डिटेल्स है और ये आईपी एड्रेस है, और यहाँ से जो डायरेक्टली कनेक्टेड होस्ट मतलब इंटरफेस डिटेल है या इथरनेट डिटेल्स है वो ये है, और यहाँ से फिर इसको डेटा फॉरवर्ड करना था, सब कुछ इसको पता है। बट अगर मान लिया कि इधर कोई चेंजेस हो जाता है, हमारे सेकेंड साइड कोई चेंजेस होता है, तो जब भी यहाँ पे कोई भी तरीके का चेंजेज होगा तो यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा कि हमारे राउटर को पता ही नहीं, मतलब इसकी एंट्री में वो चीज़ नहीं है, तो यहाँ पे क्या बता देगा, इनवैलिड डेटाबेस बता देगा या इनवैलिड एंट्री बता देगा, मतलब इनवैलिड इनवैलिड नेक्स्ट हॉप के बारे में बता देगा और डेटा वहाँ पे हमारा इनवैलिड हो जाता है। अभी इनवैलिड हो गया तो फिर क्या प्रोसेस होगा, अगर यहाँ पे देखा जाए दोबारा से Process switching होगा तब इसका पूरा का पूरा एक डेटाबेस बनेगा और Process switching दोबारा से होगा तभी यहाँ पे हमारा डेस्टिनेशन मिलेगा उसको और डेटा हमारा आगे फॉरवर्ड होगा। तो ये कहीं ना कहीं हमारा रिकैलकुलेशन होता है, रिकनेक्टिविटी होती है और कहीं ना कहीं Process switching पे दोबारा मूव होना पड़ता है। तो FAST switching में आपने देखा कि ऑलरेडी कैश फाइल की या कैश मेमोरी की वजह से या कैश डेटाबेस की वजह से ये हमारा प्रोसेस थोड़ा सा फास्ट हो जाता है और इसको FAST switching के अंदर रखा जाता है। तो दोनों कॉन्सेप्ट आपका हो गया। हमारा अगला जो कॉन्सेप्ट आएगा वो CEF यानी कि सिस्को एक्सप्रेस फॉरवर्डिंग क्या है, कैसे है, इसके बारे में भी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। एंड आई थिंक ये आपको समझ में आएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं Process switching की डिटेल्स डाल दूंगा या लिंक डाल दूंगा, अगर आपने नहीं देखा है तो पहले उसको देख लेंगे ताकि FAST switching और आसानी से आपको समझ में आ जाए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.